Subscribe Fund Guruji channel with notification bell for all investment related videos.
Hello दोस्तों, गुड इवनिंग, स्वागत है आपका मेरे Fund Guruji चैनल में। वीडियो के थंबनेल और टाइटल से आपको वीडियो के टॉपिक का आइडिया लग गया होगा। Aaj Ki video के साथ में अंत तक बने रहिएगा। अगर आप Index Fund के बारे में जानना चाहते हैं या फिर Index Fund में निवेश करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपको बहुत हद तक हेल्प करेगी। Aaj Ki video में हम बात करेंगे कि Index Fund के अंदर कौन से वो बेहतरीन Index Fund है जिनके अंदर आप निवेश कर सकते हैं अगर आप Index Fund चुनना चाहते हैं, और Index Fund क्या होते हैं, किस तरह से चलते हैं, किस तरह से इनकी परफॉर्मेंस होती है, सभी टॉपिक के ऊपर Aaj Ki video में बात करने वाले हैं। तो ऑल इन वन ये वीडियो हो सकती है उन लोगों के लिए जिनका इंटरेस्ट Index Fund के अंदर है। और आप मेरे बालों को लेकर के कुछ पूछे उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, लॉकडाउन की वजह से हम कहीं नहीं जा सकते बाल वगैरह कटाने के लिए, इसकी वजह से ट्रिमर से मैंने अपना खुद का बाल खुद से निकाल लिया और फिर रेजर से क्लीन कर लिया है। इससे हुआ है कि थोड़ा सा जो बाल बिखरे बिखरे से थे, अजीब से हो रखे, तो सब क्लियर हो गया। और इस तरह की भी स्टाइल जो है अच्छी लगती है कभी कभार, और जो है फ्रेश बाल जो हैं वो काफ़ी अच्छे आते हैं, ब्लैक ब्लैक आते हैं। तो ये रीजन था जिसकी वजह से मैंने बाल निकाल दिए हैं और ऐसा मैं कई बार कर चुका हूं। तो चलिए आ जाते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। Index Fund के ऊपर बात करें तो Index Fund जो है वो, जैसे इसका नाम है Index Fund, तो ये सीधा सीधा इंडेक्स को कॉपी करते हैं। मान लीजिए कि कोई फंड जो है वो सीधा सीधा निफ्टी को कॉपी करता है, तो जैसे जैसे निफ्टी बढ़ेगा वैसे वैसे आपका फंड बढ़ेगा, जैसे जैसे निफ्टी गिरेगी वैसे वैसे आपका फंड गिरेगा। तो जितने मतलब इसमें फंड मैनेजर का कोई खास रोल होता ही नहीं है। एक एक्टिव फंड के मुकाबले एक Index Fund जो है थोड़ा लॉन्ग टर्म में रिटर्न देता हुआ कम नजर आता है, लेकिन Index Fund जो है वो भी काफी अच्छे तरीके से बढ़ते हैं। एक्टिव फंड में ये होता है कि एक फंड मैनेजर सेलेक्ट करता है कि कौन कौन सी कंपनी अपने Portfolio में रखना है और उसके हिसाब से होता है। लेकिन Index Fund के अंदर जो जो आपको निफ्टी के अंदर स्टॉक दिखाई देंगे वही स्टॉक आपको आपके Index Fund के अंदर दिखाई देंगे। यही होता है Index Fund. बहुत ही सिंपल तरीके से दो लाइन के अंदर मैंने आपको बता दिया है और I hope आपको समझ में भी आ गया होगा। अभी जो है मार्केट 35% 40% नीचे थी, मान लीजिए साढ़े सात हज़ार पे इस टाइम पे निफ्टी आई हुई थी और उस टाइम पर किसी ने Index Fund के अंदर लमसम अमाउंट में दो तीन टाइम करके एक अच्छा अमाउंट अगर लगाया है तो उसको उस टाइम से लेकर के मतलब साढ़े सात हज़ार जब निफ्टी टच हुई थी वहां से अभी तक जो रिटर्न मिला होता वो पंद्रह से बीस परसेंट के आसपास का बड़े आसानी से मिल गया होता। तो Index Fund जो है अगर मार्केट बहुत गिरी हुई है और आपको ऐसा लगता है कि एक वी शेप रिकवरी बहुत जल्द देखने के लिए मिल सकती है तो आपको Index Fund के साथ जरूर जाना चाहिए, क्योंकि एक एक्टिव फंड के अंदर बहुत सारे फेरबदल करने पड़ते हैं जिसकी वजह से लॉसेस ऑफ प्रॉफिट जो है वो बैलेंस करना पड़ता है एक फंड मैनेजर को। लेकिन जैसे ही निफ्टी सेंसेक्स रिकवर करेगी आपका Index Fund उतनी ही तेजी से रिकवर भी करेगा। अभी चलेंगे मेरे लैपटॉप के ऊपर और कुछ बेहतरीन Index Fund के ऊपर बात करेंगे और जानेंगे कि Index Fund के अंदर क्या क्या चीजें होती हैं, एक्सपेंस कितना होता है, सारी चीजों के ऊपर। तो दोस्तों अभी आ चुके हैं आप मेरे लैपटॉप के ऊपर। गूगल के अंदर अगर आप बेस्ट Index Fund जब सेलेक्ट करोगे तो मनी कंट्रोल की भी वेबसाइट आपको निकल के सामने आएगी और मनी कंट्रोल की वेबसाइट पे जो लिंक आप ओपन करेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा जिसके अंदर बहुत ही अच्छे अच्छे Index Fund आपको सीक्वेंस के हिसाब से रख दिए जाएंगे, जिसमें आप देख सकते हैं जो टॉप बढ़िया फंड है उनको ऊपर रखा जाएगा, उसके बाद नीचे जो है उसके हिसाब से रैंकिंग के हिसाब से यहाँ पर रखी जाएगी। तो यहाँ पर मैं ये नहीं बोलता हूँ कि जो यहाँ पे टॉप पे बैठा है वो सबसे बेहतरीन फंड है, लेकिन इसको रेटिंग फाइव मिली हुई है क्रिसल की तरफ से और इसका इसका जो एसेट साइज है वो भी काफ़ी अच्छा है और रिटर्न भी काफ़ी अच्छा दिया है, तो इसकी वजह से मनी कंट्रोल इसको ऊपर दिखा रहा है। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तो और भी बहुत सारे यहाँ पे पैरामीटर्स होते हैं जिसके ऊपर फंड का खरा उतरना इंपॉर्टेंट है, तभी आप उसको चुनिएगा। और यहाँ पर आप देखेंगे कि कई ऐसे फंड है जिनका एसेट साइज काफ़ी बड़ा है लेकिन वो इस लेवल में नीचे की तरफ है। लेकिन मैं ये बोलूँगा कि एसेट साइज ज़्यादा है तो ये भी एक बहुत स्ट्रॉन्ग पॉइंट है किसी भी फंड को सेलेक्ट करने का। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ कुछ फंड को जो मेरी नज़र में ठीक है। अगर आप कोई निफ्टी फंड लेना चाहते हो तो एसबीआई का निफ्टी फिफ्टी फंड काफ़ी बेहतरीन फंड है, इसको भी आप यहाँ पर ले सकते हो। तो देख लीजिए यहाँ पर पूरी डिटेल आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो यहाँ पर अभी भी निफ्टी फिफ्टी जो है वो 16 परसेंट के आसपास माइनस दिखा रहा है, उसी हिसाब से 15.13 परसेंट जो है ये फंड भी आपको माइनस में दिखेगा। तो इस टाइम पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, अगर आप Index Fund लेना चाहते हैं तो इससे बेहतरीन टाइम आपके लिए नहीं हो सकता है। एसआईपी शुरू कर दीजिए, जब जब यहाँ पर निफ्टी नीचे की तरफ आएगा उस टाइम पर आप इसके अंदर एक लमसम अमाउंट ऐड करते चले जाइए और आपको फ्यूचर में बहुत ही जबरदस्त रिटर्न देखने के लिए मिल सकता है। क्रिस्टल ने इसको फोर स्टार से रेट किया है, फोर स्टार से नीचे का आ, कभी भी फंड लेने के लिए मैंने आपको रिकमेंड नहीं किया है और फंड साइज काफ़ी बड़ा है। तो इस लिस्ट में पहले नंबर पे रखने की अगर कोशिश करूं तो ये फंड भी ठीक ठाक है, आप इसको भी ले सकते हैं अगर लेना चाहें तो। तो यहाँ पे फंड साइज की बात करें तो 53,167.24 करोड़ इस फंड का साइज है और एक्सपेंस बिल्कुल नहीं होता है एक, एक Index Fund का। Index Fund का एक्सपेंस इतना कम क्यों होता है, उसका कुछ मेन रीजन ये है कि यहाँ पर फंड मैनेजर आपके लिए कोई भी हार्डवर्क नहीं कर रहा है। एक active funds के मुकाबले एक Index Fund में फंड मैनेजर का कोई हार्डवर्क नहीं होता, सिंपली वो इंडेक्स को ही फॉलो करता है। इंडेक्स के अंदर जितनी भी कंपनियां रहेंगी उन्हीं कंपनियों को वो आपके म्यूचुअल फंड के अंदर रखेगा। मतलब कि आपने एक लाख रुपए दिया तो जो परसेंटेज जो वेटेज के हिसाब से उसके हिसाब से बांट करके सीधा सीधा वो निफ्टी को या फिर सेंसेक्स को कॉपी करता रहेगा। यही होता है Index Fund. तो इसी वजह से यहाँ पर जो एक्सपेंस आपको देखने के लिए मिल रहा है वो कम है।
तो अगर S B I E T F Nifty fifty इस Index Fund की बात करें तो सबसे पहले मैं क्लियर करना चाहूंगा, ये ई टी एफ से कंफ्यूज मत होइएगा, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड इसका फुल फॉर्म होता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो आपको निफ्टी फिफ्टी के अंदर स्टॉक देखने के लिए मिलते हैं हमेशा, वो सारे के सारे यहाँ पर आपको लिस्टेड हैं। आप देख सकते हैं आपके Portfolio में ये सारे स्टॉक के जो हिस्सेदारी है वो आपको परसेंटेज में यहाँ पर देखने के लिए मिल रही होगी। ये देख लीजिए एच डी एफ सी bank के अंदर यहाँ पे ten point four two percent रखा गया है और रिलायंस इंडस्ट्रीज के अंदर ten point zero five percent रखा गया है। मतलब कि एक बड़ा हिस्सा जो है H D F C bank और रिलायंस इंडस्ट्रीज के अंदर रखा गया है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल इंडेक्स को यहाँ पर कॉपी किया गया है, सेम वही स्टॉक जो है यहाँ पर भी आपको देखने के लिए मिल रहे होंगे। अगला एक Index Fund और मुझे जो थोड़ा अच्छा लगता है अदर के मुकाबले वो है निपॉन इंडिया ईटीएफ निफ्टी। तो ये भी एक अच्छा फंड है, आप इसको भी ले सकते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे तो इसका भी जो एक्सपेंस है वो बहुत कम है और फंड साइज ठीक ठाक है यहाँ पर, और इसको भी क्रिस्टल ने जो है 4 स्टार से रेट किया है। और यहाँ पर आप देखेंगे अगला एक, एक और Index Fund अगर आप सेंसेक्स को फॉलो करना चाहते हैं तो S B I E T F Sensex fund भी काफ़ी बेहतरीन लगा मेरे को। यहाँ पे क्रिस्टल ने इसको 5 स्टार से रेट दिया है और ये फंड भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है क्योंकि मार्केट एक वी शेप रिकवरी यहाँ पर दिखा रही है और आने वाले टाइम में यहाँ पर दोबारा से आपको पुराने लेवल भी देखने के लिए मिलेंगे। निफ्टी दोबारा यहाँ पर एक बड़े हाई को दोबारा छुएगा, इसमें कोई शक नहीं है। फंड साइज की बात करें 20,307.62 करोड़ इस फंड का साइज है और एक्सपेंस 0.07% है, तो मतलब एक्सपेंस आपसे कुछ भी नहीं लिया जा रहा है। और यहाँ पर अपने बेंचमार्क के साथ साथ ये स्कीम चल रहा है, बिल्कुल भी डिफरेंस आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। बिल्कुल यहाँ पर स्कीम जो है अपने फंड के साथ में चल रहा है और इसके अंदर भी सेम वही कंपनी आपको देखने के लिए मिलेगी जो इसके इंडेक्स के अंदर देखने के लिए मिल जाएगी। अगला एक जो मुझे अच्छा लगता है जो Index Fund आप अपने Portfolio के अंदर ऐड कर सकते हैं वो है UTI Sensex exchange traded fund. देखिए एक्सचेंज ट्रेडेड फंड का फुल फॉर्म भी यहाँ पर दिख गया आपको और क्रिस्टल ने इसको भी 5 स्टार रेट दिया है और इसका जो फंड साइज है वो काफ़ी बड़ा है, एक्सपेंस रेशियो ठीक ठाक है और इसके अंदर भी आप निवेश कर सकते हैं अगर आप करने की सोच रहे हैं किसी Index Fund के अंदर। और Index Fund के अंदर निवेश करने का बेनिफिट मार्केट की डाउन सिचुएशन में ज़्यादा मिलता है क्योंकि वहाँ से आपको बढ़ने की जो स्पीड है वो बहुत ज़्यादा होती है। तो बहुत सारे स्मार्ट लोग होंगे जो डायरेक्टली स्टॉक मार्केट में निवेश नहीं करना चाहते, उतना रिस्क नहीं लेना चाहते, उतना रिसर्च करने का टाइम नहीं है, तो उन्होंने सिंपली जब निफ्टी 8000 के नी-, नीचे जब श-, खसकना शुरू हुई होगी तो उन्होंने एक पिरामिड बनाना शुरू कर दिया होगा। देखिए वारन बफे जी जो दुनिया के सबसे बड़े इन्वेस्टर ट्रेडर में हैं, उनका भी यही कहना है कि स्टॉक मार्केट में आप आइसक्रीम की तरह निवेश मत करो, मतलब आइसक्रीम मत बनाओ। ऊपर आप जब मार्केट बहुत अच्छी सिचुएशन में होती है उस टाइम पर आप सबसे बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट करते हो और जब मार्केट निचले लेवल में होती है तब आप निकलने की सोचते हो। लेकिन वारन बफे जी जो है बिल्कुल भी ऐसा नहीं करते थे। वारन बफे सर की ये सबसे बड़ी स्ट्रेटजी रही है कि उन्होंने हमेशा पिरामिड बना करके इन्वेस्टमेंट किया है। उन्होंने Investment को उस टाइम पर बहुत बढ़ा के रखा है जब मार्केट नीचे रही है या फिर जिस स्टॉक के अंदर उनको निवेश करना है उनकी उसके अंदर पिरामिड की तरह उन्होंने निवेश किया है। ये नहीं कि जब वो स्टॉक बहुत अपने हाई पे था वहां पर मोटा वॉल्यूम डाल रहे थे, उन्होंने तब मोटा वॉल्यूम डाला जब वो स्टॉक अपने निचले लेवल पे थी। लेकिन इसके लिए आपको उसके फंडामेंटल उस पर थोड़ा रिसर्च की भी जरूरत होती है। अब ऐसा ना हो कि कोई कंपनी जो है वो यहाँ से डबल फिगर से सिंगल फिगर, सिंगल फिगर से जो है डीलिस्ट होने को तैयार है और उसके अंदर आप पिरामिड बनाने चले जाओ, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। वहां पर भी आपको बहुत भयंकर लॉस देखने के लिए मिल जाएगा।
तो फंडामेंटल जिसके मजबूत है, स्टॉक अच्छा है, फंड अच्छा है, उसके अंदर आप पिरामिड टाइप का इन्वेस्टमेंट अगर आप करोगे तब आपको बहुत बड़ा फायदा देखने के लिए मिलेगा। आइसक्रीम डिजाइन आप मत बनाइए। अभी मैं लास्ट वीडियो के अंदर अपने फ्रेंड का Portfolio आपको दिखाया था, जिसके अंदर मैंने आपको दिखाया था कि किस तरह से मार्केट माइनस में है लेकिन फिर भी ये प्लस में आ चुका है और उस टाइम पर कुछ एक डेढ़ परसेंट के आसपास वो माइनस में था और आज की डेट में वो प्लस में आ चुका है। मेरे स्क्रीन पे उसका Portfolio आपको दिखाई दे रहा होगा। सेम ये Portfolio मैंने लास्ट वीडियो में आपको दिखाया था, उस वीडियो की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में ऊपर कार्ड में दूंगा, जाकर के देख लीजिए। तो मेरे को हमेशा तकलीफ होती है जब मुझे ऐसे कमेंट्स देखने के लिए मिलते हैं कि सर मेरे Portfolio के अंदर 18 से 20% माइनस दिख रहा है, मैं क्या करूं। अगर आपने मुझे कंटिन्यू फॉलो किया है तो एक बात आपने नोटिस की होगी कि मैंने कभी भी गिरती मार्केट में एसआईपी को क्लोज करने की सलाह नहीं दी है। उस टाइम पे एसआईपी को कंटिन्यू करने के साथ साथ में लमसम इन्वेस्टमेंट करने के भी लिए भी बोला है। ये मेरा अपना खुद का रिसर्च है, खुद की ओपिनियन है। आप अपने इन्वेस्टमेंट में अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की बात राय जरूर ले लीजिएगा। और मैं आपको यही बोलूंगा कि अगर आप मुझे सुनते हैं, मुझे फॉलो करते हैं, तो मैं अगर इन्वेस्टमेंट करता तो मैं ऐसे ही करता। जब मार्केट नीचे थी तो उस टाइम पे जितना मेरे पास पैसा था उसको थोड़े-थोड़े भाग में निवेश करता और अच्छा मुनाफा जो है जब मार्केट रिकवर होती तो मेरे Portfolio में देखने के लिए मिलता। जो लोग इस टाइम पे 15 से 20% माइनस में हैं वो ये मेरे स्क्रीन पे मेरे फ्रेंड का Portfolio देख लीजिए। इन लोगों ने मुझे फॉलो किया है, मुझे मेरी बातों को सुना है, उसका रिजल्ट इनके Portfolio पे नजर आ रहा है कि ये अभी सिक्स हंड्रेड, 600 के आसपास प्लस में आ चुका है। पूरे लोग यहाँ पर माइनस में, ये अपने पैसे पर आ चुका है। अब यहाँ से जिस, जिस तरह से मार्केट रिकवर होगी यहाँ से इनका पैसा जो है वो बढ़ता चला जाएगा और जब आप रिकवर करोगे, अपने पैसे के बराबर आओगे, तब ये 15 से 20% प्लस में होगा। तो ये बेनिफिट है, आ, यहाँ पे एवरेजिंग का बेनिफिट मिलता है जब मार्केट डाउन होती है। ये बात आपने ध्यान में रखना है। इस वीडियो को एक लाइक they करके अपना प्यार सपोर्ट दिखा दीजिए और नीचे कमेंट्स करके मुझे बताइए कि नेक्स्ट वीडियो के इस टॉपिक पर मैं आपके लिए बनाकर लेकर आऊं। कोई फंड का रिव्यू करना है तो भी मुझे नीचे कमेंट्स करके बता दीजिएगा। Fund Guruji को Subscribe कर लीजिए बेल आइकन के साथ में, तो मेरे द्वारा बनाई गई इन्वेस्टमेंट की अच्छी अच्छी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। आज के लिए कुछ इतना ही था। Thank you for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।